टो हेलो गाईज, आज आज का अपना टॉपिक है मसल ओफ सूल अब जो सूल होती हे , यह आपको पार की ना पर की कूछ में आपकी कुछ में भल देंद के सूल अब इस शोल के अंदर मसल nik़ है , अब आपको आपको दिखा namको यूज पार लेयर के इ perimeter qui अब इसके अंदर जो हैं तीन मसल रहती हैं वैसी इसके अंदर सेकेंड लेयर, थर्ड लेयर और फॉर्थ लेयर तो इसके अंदर जो हैं और उन लेयर के अंदर कुछ मसल रहती हैं तो आज अपने इस वीडियो में यही पढ़ेंगे कि कौन-कौन सी लेयर में कौन-कौन सी मसल है, उनका ओरिजन और इनकी नवस अपलाई क्या है मसल अपलाई कि युणिवर्सिटी इस वेरी शॉट में कौन पूशन के नाम बताओ, या फिर्स लेयर की मसल के नाम बताओ, तो आपको लेयर निवस फिर्स एकंड और थर्ड अर फॉर्थ सारी लेयर उनके मसल के नाम याद होने चाहिए, इसका अगर इस अपर्जन नहीं है और अगर वर इसकी दै आरे आइ आखर तो य ağr ..." एक दिन बाद बूल जाँगे तो मैं तुम्हें उसकी जुंगल से बता होगा अगर तुम्हें जाद करते हो तो तुम्हें डेफिनेटली स्कति सोगे के चले सिर्फ के उत्या, छे करते हो हैं PG-CAMPGQ में भी इसी तरीके से कॉशन आते हैं कि भीच आप फॉलविंग इसना मसल ऑफ फर्स लेयर ऑफ सोल या सेकंड लेयर ऑफ सोल तो इसना मसल जो है यह बहुत जाता इंपोर्टेंट कंसेप्ट है तो सबस्ब पहले आपन देखते हैं फर्स लेयर अगर तुम इसमें देख पा रहे हो इसका जो नाम है उसमें इसका काम और जगे चुपी है मतलब की पहलेचा यह बदक्ट्रेंट्र आपको है मतलब के बह이지 मिसंद कर आएयगा चर बाया सोल आपको मिलेगा इबट्र सेजना म्सल एंपकी थर्ट क्या कणर एक रह difेड़ा आपके great toe को abductor करवाने के लिए अलग से मसल है, तो small toe होता है, उसके लिए अलग से होगी, तो digit, digit के लिए है, minimum मतलब छोटी बाली के लिए, तो इसको अब मैं क्या आपको याद करने के लिए जिंगल पाता देता हूं, तो इसके जिंगल है, वो है आपका apps HD, अब जो apps होते हैं, जो अपन बोडी विल्टर वगरा देखने हैं, आपने बोल रहे हैं, बोडी विल्टर के apps हैं, वो है आपके HD, अब ये apps से आपके क्या जाएगा, ये जो abductor है, उसको में बोल देता हूं, then, h से आपका hellesis, d से डिटी, minimum, उसके बाद, इसके अंदर है, friend, db, अब भुपाल में एक mall है, उसको बोलते हैं, db mall, और जित्ता है, जब भी मैं आपको friend, जब भी friend में लिखूंगा, friend हमेशा होगा, flexor के लिए, तो friend का F हो गया, आपका flexor के लिए, d हो गया, digitorum, b हो गया, brevis के लिए, तो first layer को याद कहने की चिंगल क्या है, भाई के app से hd, और friends से db, db बाले, तो app से अपना क्या होगा, abductor, h से hellesis, d से digitit minimi, और यहा, f से friends, हमेशा आपन बोलेंगा, flexor, d से digititorm, b से brevis, तो यह, मैंने आपको सारे, first layer के muscle बता दी, और उसको याद करने की ट्रिक बता दी, अब अपन देखते है, second layer, अब जो second layer के जो आपर डागराम देख पा रहे हैं, तो इसके अंदर क्या रहता है, कुल मलाक के इसमें से 2 muscle रहती हैं, एक है आपकी, lumbrical muscle, और दूसरी है आपकी quadratus planty muscle, अब जो lumbrical muscle जो रहती है, यह अपन ने अपर ले में भी देखा था, कहां होती हैं, यह हमेशा आपकी होती हैं, flexor digitorum longus की tendon में, तो lumbrical muscle जो आपन ने head में देखी थी, वो आपन ने कहां देखी थी, तो आपन ने देखी थी, flexor digitorum profundus में, अब यहां पर प्रोफंड़ की जगह है longest, तो इसोल वाले पार्ट में, lumbrical muscle है, यह आपकी है, flexor digitorum longus की tendon pin की origin होता है, तो कुल मला के यहां पर किती lumbrical हैं, 1, 2, 3, 4, यहां पर 4 lumbrical होती हैं, और एक muscle होती हैं, quadratus planty muscle, तो इसको याद करने की jingles है, lumba क्यों, अब कुछ अपने friends हो रहते हैं, हाइड बहुत लंबी रहती हैं, तो इसको पूछ रहे हैं, lumba क्यों, lumbrical क्यों सो हो गया, quadratus planty muscle, तो अगर तुम इसको jingles में याद करोंगे, मैं बता रहा हूं, first and second layer की उसको लिख लो, उसके jingles से तुम्हें बिल्कूल अच्छे से याद हो जाएंगी, तो second layer की jingles है, lumba क्यों, lumba मतलब अपन करेंगे lumbrical के लिए, क्यों हो जाएगा अपने quadratus planty muscle के लिए, then अपने इसमें रहते हैं, यह जो है आप देख रहे हो डाइगराम यह है आपका third layer का डाइगराम अब जो third layer जो होती है आपकी soul की यह बहुत important है, मलब कि कर में लिए अगा उनिवसिटी मोस को पूछना होता है, तो आपको यह पूछदा है कि नाम लिख के बता है और MCQs भी जो में लिए उनिवसिटी में करें वो maximum third layer भी थे तो आपको third layer को देखना है इसके अंदर कौन कौन सी muscle है इसके अंदर एक flexor helices bravis एक है आपकी flexor और एक muscle होती है adductor, अभी अपने देखिती लेकिन इस बार है adductor अभी जो muscle है यह जो रहती है first layer जे बहुत जादा similar रहती है अगर मैं आपको first layer का first day diagram दिखाऊं तो first layer में क्या था यहां पर थी abductor abductor और यहां पर भी abductor मतलब यहां पर abductor helices थी digitiminimi थी यहां पर क्या करना है abductor हटा के करना पड़ेगा flexor तो third layer में रहता है उदर रहो जाता है flexor तो यहां पर होती है flexor helices bravis जो यह वाली muscle है एक है flexor digitiminimi bravis अपन फर्स लेयर में क्या देगा था flexor की जगह abductor helices bravis और abductor digitiminimi तो यह जो तो third layer है जो फर्स लेयर के similar होती है एक चेंज आपने काड़ा abductor detector की जगह flexor लगा दिया उसके लाबा यहां पर एक muscle यह देख रहे हुआ यह है आपकी adductor helices अब उसके दो head आपको दिख रहे होंगे एक है transverse में तो उसको अपन बोल देंगे transverse head और एक हलका सा oblique है तो उसको बूलेंगे अपन oblique head बतलब की थर्ड लेयर है उसमें कितनी muscle हो गए तीन muscle flexor helices bravest एक flexor dgt minimi दूसरी abductor helices तो इसको मैं तुम्हें याद करने की जिंगल बाता देता हूँ अपनने वहां पर उसकी जिंगल का देगी थी abs HD क्योंकि वहां पर flexor की जागा क्या था abductor यहां पर लिख देंगे friends hd मतलब उसके अगर app HD है तो third layer friends HD है मैंने बताया था हमेशा अपन friends से क्या बोलेंगे abs हो जाएगा flexor h हो जाएगा helices d हो जाएगा dgt minimi तो एक इसकी जंगल है friends hd then फिर अपन लगेंगे इसके अंदर add cinema hall तो उसको याद कर तुम इस तरीके से कर सकते हो कि अपन जो है friends जो अपने hd है उसके साथ अपन जले गए add अपन निकल लिया cinema hall अपन उसको cinema hall में चले गए अब यहाँ पर ads हो जाएगा abductor adductor helices and hall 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 तो आपको बिल्कुल जिंगल ही बनाई है कि confusion होना ही नहीं है और अगर कोई भी MCQs होता है वो बिल्कुल आपसे बनेगा आप इसको wrong तो करें नहीं सकते आप तो थर्ड लेयर के अपने जिंगल है Friends HD, Add Cinema Hall Friends से हो गया Flexor, H से होगा Hellysis D से होगा Digity Minimi Then Adds से होगा Adductor, Adds से होगा Hellysis पर आपने जानते हैं इसके दो हैड होते हैं एक है Transfers and Oblique तो आपने बोलेंगे इसको OT O से होगा Oblique, T से होगा Transfers तो यह मैंने आपको थर्ड लेयर बता है और थर्ड लेयर की muscle important होती है वो University में Maximum Time यही बूसता है आपना आपने इसके 4th layer बे तो इसके 4th layer बे शिर्फ एक muscle रहती है कौनसी muscle? Introsyai muscle उसके अलावा इसमें जो हैं 2 tendon है अगर यहाँ पर आप देख पा रहे हो यह क्या है? यह आपका TBLS Posterior की tendon यह वाली जो tendon है यह है आपकी Peronius Longus की tendon मतलब कि अगर तो फोर्द layer में देखो यहाँ पर सिफ एक ही muscle होती है वो है आपकी Entrosyai muscle तो इसको याद करने के जो जिंगल है और डारेक्ट जिंगल है अपन कैसे बोलेंगे? अपन बोलेंगे Entrosyai Entrosyai और फिर बोलेंगे TP-PL TP से क्या है? तो इसको जब फास्ट में बोलोंगे तो तुम्हें बिल्कुल याद हो जाएगा एक बार मेरे साथ बोलके दखाओ इंट्रो से TB-PL बल्ला बिल्कुल सांस मत छोड़ो एक साथ बोलो TP-PL तो एक बार तुम बोलो जितना तुम अगर इसको कॉपी में याद हो लिख लो या मेरे साथ एक बार बोलो तुम अच्छे से याद हो जाएगा तो फिर सब बोलते हैं इंट्रो से इंट्रो से मसल T और P से हो जाएगा TB-L is posterior PL से हो जाएगा Peroneus longus तो अपन ने सबसे पहले यह पूरी लेयर्स की कौन-कौन साथ इसको जो है मसल होती है वह अपन ने याद कर लिया और मैंने आपको इसकी जिंगल बताई तो इसकी सारी जिंगल अच्छे से याद कर लेना आपन देखते हैं इन मसल का नफस अप्लाय अब बेसिकरी यह जो अपना वाला पार्ट है इसको अपन प्लांटर भी कहते हैं मतलब जो सोल है उसको अपन बोलते हैं प्लांटर मतलब anything related to सोल is प्लांटर अगर इसको जो नफस अप्लाय कर रही होगी उसका नाम होता है दो नफस करती है एक होता है मीडल प्लांटर में रहती है को बोलेंगे मीडल प्लांटर मोई मदिए हो है तो इसको याद करने इक ट्र IgA ब अहीं that, वह सरिफ 4 गोश्फनाव rickete करती। उवह आप 4 giàd कि neighbor तो आपको इसकोदिखा हों, यह तो डियागराम से, यह आप का है, मिडिल प्लांटर नव का डिया गिरम, इसाइड में दूसी नव और इससे 4 मसल को सप्लाय करतीं है, तो वह व्याटर में फंस लेयरर में में 2 मसल हों एक आपने चांष सबसेह इं। मेडल प्लांटर सप्लाई होती है बाखी 2nd, 3rd, 4th जो है वह लेटर प्लांटर नफसे सप्लाई होती है देन अपन देखें थर्ड लेयर में सिर्व एक मसल वह है फ्लैकजर हैलसे ब्रेविस जो है याद, इसे 4 मसल जो है याद कर लो कि वह आपके मीडियल प्लांटर नफस होती है बाखी के रेस्ट काहन पर डालता है और बाखी के रेस्ट जो है आप बोल देना ये लेटर प्लांटर नफसे सप्लाई होती है बेसिकली मैं तुम्हें यही बोल रहा हूं कि मजदूरी करना छोड़ दो मजदूरी से मेरा मतलब है कि फालतु को यह तुम हार्ड वक करते हो ना इतना जादा कि पुरी बुक ले लिए पुरी बुक बुक रीड कर रहे हैं तो यह नहीं है भाई यह वो टाइम चला गया कर दो फाल तुम्हें चीजों को कंफ्यूजिंग मत बनाओ बहुत इजीली सारी चीज़ा याद हो जाती है और जो पीजी वगरा के दर एक्जाम बरेते हैं उसमें भी बहुत स्यादा कंसेप्शल चीजी आती है मतलब ज्यादा वो टेक्निकल नहीं पूस्ता वो सिरिफ व करना में जय का है चैनल केसे आने हैं तो तो में करना है तुमसे मेरी वीडियो देखना है विडियो में अप्लोट करने वाला हूँ स्टून फीडिंग वाला में आपको काम करवा रहा हूं और मेरे चैनल को इसलिए में बोरो सब्क्राइब कर लो विडियो पूरी अनाटमी की वीडियो पूरा वीडियो में अपलोड करने वाला हूं तो आपने यहां पर आपने क्या देखा कि जो मीडर प्लाइटर नव है उसे चार मसल को सप्लाय करता है और रेस्ट वाले सारे मसल आपके जाएंगे लेटर प्लाइटर में आपन दिखते हैं वर्स लेयर की मसल के औरिजन एंड इंसर्शन अब मैं फिर से बता देता हूं इसके जो ओरिजन इसर्शन है वो आपके इतने युनिवर्सिटी और पीजी में बॉर्डन नहीं होते लेकिन शिर्फ आप कंट से बनाने के लिए एक बार उसको ध्यान से सुन लो अब भी आप इसको 2D में देख लो जैन जा मैं आपको 3D जो मॉडल दिखाऊंगा अभी उसमें क्या होगा आपको सारा इमेजन हो जाएगा सबसे पहले फर्स लेयर में आपन ने तीन मसल देगी दी अब उसमें पहली मसल देते हैं कौनसी अब आप इसमें देखें इसका ओरिजन कहा हो रहा है इसका ओरिजन आपका हो रहा है यह कलकेनियम बून की मीडियल टूबरकल पह है इसका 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 इसका हो रहा है इसका हो रहा है इसका हो रहा है इसका हो रहा है मीडियल ट्यूबर्कल फ कलकीनियम से और इसका इंसेशन जो है अगर आप देखें यह फोर टेंडन में डिवाइड हो रहा है क्योंकि डिजिटोरम है इसलिए फोर टेंडन में डिवाइड होता है दैन यह जो म यह जोड़ आखरी मसल जो कि है abductor digitimini me इसका जो origin है वह कहां से हो रहा है वह आपका हो रहा है medial इमेडियल साइड है और लेटल भी है तो medial लेटल ट्यूबर्कल अफ कलकेनियम बोंस से और इसका insertion आप देखें तो इसका insertion भी कहा हो रहा है इसका इंसर्चन आपको और बेस्ट प्रोइक्जिमल फैलिंग्स पे तो आपको यार एक ट्रिक बदा लेता हूं कि फस्स लेयर की इतनी भी मसल होती है उन सब मसल का उर्जन हमेशा कहां सो रहा है उनका उर्जन आपको होता है कलकेनियम बोन पे और इंसर्चन पे देखें उ उसका इंसर्चन हमेशा कहां प्रोटा है घुशा कहां प्रोथा है मिडल फैलिंग्स पर देन अपना यात कि सेकन्ड लेयर का जो फो कहसा होता है अब सेकन्ड लेयर कश्राइ Chu ब्लमबाक क्यों एक लंबरीक और चरे क्वाड्रेटर्द क्ला इसका उर्जंद हमेशा कहां स क्वेटर प्लांटिंग मसल देखें तो अशका ऊरिजन इसका उरिजन कह sprout है इसका ओरिजन बे आप वरा कले कि नियंप मोल से and और कलकेनियम बोन पे मीडियल प्रोसेस और टूबरो सिटी से हैं कलकेनियम बोन पे होती है मीडियल प्रोसेस और टूबरो सिटी उससे इसका हो रहा है ओरिचन और उसका इंसर्शन आप देखें तो इसका इंसर्शन आप देख रहे हैं इसका इंसर्शन आप देख रहे हैं लेटरल पहले ये मीडल साइड है तो लेटरल साइड है तो लेटरल साइड और तेंडन और फ्लेट डिजिटरम लॉंग वाल्स की टेंडन पर इसका हो रहा है इंसरेशन फिर आपन देखते हैं थड़े लेयर और थड़े लेयर गाजेमेल दी फ्रेन्ट एचिडी एच्छी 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 से आप याद कर लेना क्योंकि इसके उपर उनिवर्सिटी में कॉशन आता है कि थड़े लेयर की मसल लिखे और अगर वा आपको इसका origin इंसाइशन लिखने का भी बोल देगा, तो आपको दिखना पड़ेगा, तो सबसे पहले आपन देखते हैं, यह है, फ्लेक्जर हैलेसिस ब्रेविस, अब इस फ्लेक्जर हैलेसिस ब्रेविस का और आप origin देखें, तो अपन ने मेटा टार्जल में अपन देखा था कि कित्ती मेटा टार्जल होती है, सेवन, तो इसका origin जो है अपन ने टार्जल स्मूंज देखी थी ओस्टिलोजी में, उसमें जो क्यूनिफॉर्म होती है, बनने एक तीन क्यूनिफॉर्म देखी, एक मीडियल, इंटरमीडियल और लेटर, अभी अब अब और बन जो क्यूनिफॉर्मॉर्म देखे जो है एक मीडियल इंटरमीडियर क你在u 놓im परूर्जी बन परूर्चैक क्यूबझ बन पर खूर्जन होता है, पुलित अर्शन में पने जो ब्लट पारो में छाँ स्ब्लेट Всё पतले आपके में भी अचे है, मायलल का व्लट ने स्व स ब느म्ट पर में एक में इसका इसलिफ बाद इसके के बाद तो प्रोग पर फिर आपन देख ने पहले हैं. उसल तुछ पोरं के पाजिंति मिनिमी म Without a R? वा कहाा सो रहा है में अपर मिकर्षा क्रीकर में आपना घम करें निटी में, तो जो एड़क्टर हेलसिस जो है उसका अपनने दो हैड देखे एक है टांसफर्स एक है ओबलिक तो उसका जो ओबलिक हैड है वो क्या है वो रिलेटिवली लार्ज है और वो जो है थ्री वो जो है सेकंड थर्ड और फोर्थ मैंटार्जल बोन से अगर आप देख पा रहे अब है बेस ओफ ग्रेट टोप है और फिर सिमिलरली जो आपने ट्रांसफर्स हैड देखे तो ट्रांसफर्स हैड का ओरिजन का होता है थर्ड फोर्थ फिप्थ मैंटा कार्फ फैलेंजल जॉइंट अपना पोश्म जाँग यह क्या यह आपका मैंटार्जल यह आपका फैल तर्ट फॉर्थ और फिफ्ट मेटा टार्जल जॉइंट से टांसर्फ हेट का हो रहा है और इंसेर्शन कहा है इसका बेस ओप प्रोजिमल फैलेंग्स ओग्रेट टोप है तो यह जो है थड़ लेयर की मसल की सारी ओरिजन तेन उसका सारा इंसेर्शन में आपको बता दिया दे अपने देखा था मेटा टार्जल बॉन से और इसका इंसेर्शन कहां पर होता है आपको होता है बेस ओप प्रोजिमल फैलेंग्स पर अब अपने इसका देखते हैं 3D मॉडल तो यह आपकी है फूट की सारी बॉन तो इन सारी बॉन को में पहले आपको रिवाइस करवा दे आपन देखते हैं में पार्ट पर इसके टार्जल बॉन पर तो सबसे पहले यह वाली है यह कौन सी बॉन है यह आपकी कलकेनियम बॉन आपकी कलकेनियम बॉन यह आपकी कलकेनियम बॉन को में सेपरेट करके दिखाऊं तो यहां पर आप क्या देख पा रहे होंगे यह है कल यह आपको जल्दी जल्दी में रवाइज करवा रहा हूं और यह लास्ट वाली है आपको बोंस रवाइज कर दी अवपन देखते हैं अवर्ण कर देखें यह क्या है यह है यह आपका सूल और सूल में भी यह आपकी फस्सलियर में ती मसल थी तो अब अब देखते हैं कि सबसर पहली मसल जो कि यह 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 आपकी अबड़क्टर हैसस तुसका ओरजन अगर आप दिख आ रहे हूं सेपरेट करूं तुसका और चा और यह आपको बताया था कि मिडिल फैलिक्स पर होता है और कैसे होता है यह आपके दो स्प्लेट में दिवाइड हो जाती है और आपका मिडिल फैलेक्स पर जाके इसका हो जाता है इन इसको अब मैं हाइड करता हूं दें आखी मसल्स आपको लिख रही है यह आपकी अबडक्टर डिजिटी मिनिमी और इसका जो है मीडियल और लिट्रल दोनों इसका देख लिया तो आपको पूरी यह याद भी हो जाएंगी तरहन इसको अब ना हाइड कर दिया तो जब अपन फस्स लेयर को अब आपन हाइड करते हैं तब ही अपन रिखती सेकंड लेयर तो अपन आगा इसके सेकंड लेयर पे जब से पहले यह क्या है यह आपके अबत ब्र क्योंहे से अब अब लूब यह फ्लेग् है प्लाile दिजित्टोरं Katie क् सब्सक्राइब करत大 हTom़ी द्शाध कंड लेंट लुट Bowl फो जिस्तितोरं लूबंवन यह त मूसलकों में करता हूं कृएं इन यहां पर अपको यह क्या है यह निलंबुरिकर म तो अपन के कर लेते हैं आपना कर लेते हैं हाइड ताकि अपनको फूरा जो ज़िख रहा है यह थर्ड लेयर तो इसमें एक टेंडन है इसको में करना पड़ाय गा हुझा हाइड तब आपको यह देहेगी सेपरेड मसल जो की है फ्लेक्षर हैलेसिस ब्रेविस थर्ड लेयर म इन मैं आपको बता क्या रहती है आपके रहती है अपके रहती है अभर सेडोर करता हुँं करता हूं तो यह क्या है यह है यह आपका स्टरीनी फॉर्म है यूए है उरिव हैandercion निफॉटीर ऑंगर सेट क्मिवर्द तो एक कंपने देखता क्यूबड बोन आ लेन उसके एलावा अपने देखता अन्य मीडियर प्रहूं इसलिए मैंने आपको बला था मीडियर इंट्रेमीडियर की फॉर्म और एक क्यूवर्ड वॉर्म इन तीन जगा से होता है इसका और इसका इंसर्शन अपन देखें तो मसल दो पार्ट में स्प्लिट हो गई दो बाटन क्यों स्प्लिट होई थी तो कि अपने वो टेंडन अपने इसको अच्छा रहेगा बजाए इसको रटने के इसके सिर्फ डागराम तो देखना ही है तो डागराम देखने के इसको थीडिए में इमेजिन करो यह पनसे दियर कि अपनम Я घर दिसको अबरत की इसके मारी यह अपकी आपकी आक्री यह अफ्लैघ्जव डिटीमिनी इसा चैनल था क्षेश लिए है लिए फोट, अपस्ट वोंड के बेस सिह निजगी में अरीजिन इंस्रेशन का हो रहा है बेस बर्चों प्रोग्जमिल प्रैलंग्स तो उसको अबलिक आपने हाटा दिया एक जो है लिगामन्ज है उसको अबन हाटा दो नहीं दोडिए आपके इंट्रोशाई की मसल अब इंट्रोशाई मसल होती है एक होता है फ्लाइंटर इंट्रोशाई और इसके आउट साइड डॉर्सल में तो भी डॉर्सल में नहीं बता है मैंने प्लांटर इंट्रोशाई में नहीं बताया कि इतनी खास इंपोर्टेंट मसल है नहीं तुसलिए मैं आप उसरे बिक डाले इंट्रोशाई मसल कर गया इसको मैंने बता दिया तो पूरा का पूरा अपन ने लेख लिए फिरी मॉडल में इसके सारी अपने मसल आगे अप तो आप दिजहरी यूट्यूब चैनल को लाइक करें इसे सब्क्राइब करें क्योंकि इसमें सारे के सारे में आपको डालने वाला हूं लोर लिंक की वीडियो और उसके अलावा जो है अपने इसमें सारा इनाडमी कवर करेंगे और उसके लिए नोट्स चाहिए तो मैं है अगर हम आइडी पर जो है अब जाके सारे नोट्स देख सकते हैं